हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी के अपने प्रिय चैनल पर। दोस्तों, आपको बता दें जो अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जहां पर चीन की सीपीसी मीटिंग में दिखाया गया galwan झड़प का वीडियो। जी हां दोस्तों, जिसमें भारतीय सैनिकों से पिटने वाला कमांडर भी था मौजूद। बताएंगे दोस्तों क्या है सबसे बड़ी खबर, कैसे galwan का झूठ दिखा शेखी बघार रहा जिनपिंग, भारत को सबसे बड़ा दुश्मन दिखाने की सबसे बड़ी कोशिश चीन की। जी हां दोस्तों, बताएंगे क्या है सबसे बड़ी और लेटेस्ट खबर दोस्तों, और साथ ही साथ आपको बड़ी खबर बताएंगे जहां पर कश्मीरी पंडितों पर दोस्तों अब आया है फारूक अब्दुल्ला का बयान, बताएंगे क्या कहा इन्होंने, और साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां पर दुनिया के विरोध के बावजूद भारत ने रूस से क्यों नहीं तोड़ी दोस्ती, उसका एक सबसे बड़ा और अहम पहलू दोस्तों आपको हम बताने वाले हैं। और साथ ही साथ बताएंगे जहां पर कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता ने राहुल गांधी के ही खिलाफ खोल दिया है मोर्चा, कहा रोको भारत जोड़ो यात्रा। जी हां दोस्तों, जिसके बाद पूरे कांग्रेस महकमे में मच गया है हड़कंप। जी हां दोस्तों, साथ ही दिवाली के मौके पर दोस्तों ये सारी सुविधाएं आपको मिलने वाली हैं। क्या क्या है वो सुविधाएं, तो हर तरह की जानकारी अभी आपको बताने वाले हैं, तो आराम से बने रहेगा वीडियो के अंत तक। और अभी खबरों में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह दोस्तों मानते हैं कि अपना देश नंबर वन देश है दोस्तों, और भारत की विदेश नीति सबसे बेस्ट और सबसे टॉप की है, और Modi जी के नेतृत्व में अपना भारत देश आगे बढ़ रहा है दोस्तों। तो इस वीडियो का भी कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हां दोस्तों, तो चलते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की तरफ, जहां पर चीन की सीपीसी मीटिंग में दिखाया गया galwan झड़प का वीडियो, भारतीय सैनिकों से पिटने वाला कमांडर भी था मौजूद। जी हां दोस्तों, चीन की सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी की बीसवीं कांग्रेस के galwan झड़प का वीडियो दिखाया गया दोस्तों। साथ ही सीपीसी की बैठक में चीन का सैन्य कमांडर की फबाओ पीएलए की ओर से शामिल 304 प्रतिनिधियों में शामिल हुआ। फबाओ जून 2020 में galwan घाटी में भारतीय सैनिकों के साथ संघर्ष में घायल हो गया था। बीजिंग स्थित द ग्रेट पीपल्स हॉल के अंदर एक बहुत बड़ी स्क्रीन पर galwan में भारत के सैनिकों के साथ झड़प का वीडियो दिखाया गया। जी हां दोस्तों, कमांडर फबाओ 15 जून 2020 को लद्दाख की galwan घाटी में भारतीय सेना के साथ झड़प के दौरान चीन की ओर से मौजूद था। जी हां दोस्तों, इस लड़ाई में ये कमांडर भारतीय सैनिकों के हाथ लग गया था और भारतीय सैनिकों के जवाबी हमले में गंभीर रूप से घायल हो गया था। जी हां दोस्तों, आपको बता दें आखिर ये वीडियो दिखाया क्यों जा रहा है दोस्तों, सब में बड़ा सवाल यही है दोस्तों। आपको बता दें दरअसल चीन galwan का झूठ दिखा करके शेखी भगाड़ने की कोशिश कर रहा है दोस्तों, वो भी और कोई नहीं बल्कि चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और भारत को सबसे बड़ा दुश्मन करार करने की कोशिश कर रहा है। जी हां दोस्तों, भारत के खिलाफ भड़काने की कोशिश शी जिनपिंग की ओर से की जा रही है। जी हाँ दोस्तों, बता दें, परसों यानी 16 अक्टूबर को चीन में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ़ China के बीसवें राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले दिन भारतीय सेना और चीनी सेना पीएलए के बीच 15 जून 2020 को galwan में हुई झड़प की क्लिप चलाई गई थी। तब के चीनी मिलिट्री कमांड को इसमें हीरो की तरह पेश किया गया। चीनी सैन्य कमांडर ने बीजिंग में आयोजित 2022 शीतकालीन ओलंपिक खेलों की मशाल भी ले रखी थी दोस्तों। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने galwan की खूनी झड़प को दिखाया और इसके साथ ही चीनी सेना के कौशल का प्रदर्शन किया। इस क्लिप को दिखाने के लिए मकसद से कहा जा सकता है कि चीन ने भारत को अपने सबसे बड़े दुश्मन के रूप में पेश किया है। जिनपिंग शासन ने galwan संघर्ष को पीएलए की जीत के रूप में पेश करने की कोशिश की है। दोस्तों, उसका दावा है कि इस संघर्ष में भारतीय सेना के 20 जवानों के मुकाबले उसके चार सैनिक खत्म हुए थे। जी हाँ दोस्तों, इससे समझा जा सकता है कि चीन पूर्वी लद्दाख में भले ही भारत के साथ सीमा विवाद निपटाने का दावा करता हो, लेकिन उसके इरादे इसे बनाए रखने के हैं। जी हाँ दोस्तों, वो भारतीय सेना को देपसांग के मैदानों या डेम चौक में चार डिंग नाला जंक्शन पर पेट्रोलिंग भी नहीं करने देगा। galwan और गोगरा हॉट स्प्रिंग्स में पेट्रोलिंग पॉइंट 14, 15, 17 पर बफर जोन बनाकर पीएलए ने पूर्वी लद्दाख में पंद्रह किलोमीटर लंबी LAC पर अपने दावे को मज़बूत किया है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में दोस्तों ये तो थी खबर की बात, बाकी आपको क्या लगता है दोस्तों आखिर चीन के और क्या मंसूबे हो सकते हैं दोस्तों? इस वीडियो के पीछे अपनी राय अवश्य दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, एक और बड़ी खबर की बात करते हैं जहाँ पर जब तक pakistan से बात नहीं होती घाटी में जारी रहेगा कत्लेआम। जी हाँ, कश्मीरी पंडितों की हत्या पर बोले फारूक अब्दुल्ला। बता दें, जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा है कि कश्मीर में टारगेट किलिंग को लेकर बड़ा बयान दिया। फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि टारगेट किलिंग तब तक नहीं रुकेगी जब तक कि भारत pakistan से बात नहीं कर लेता। कश्मीरी पंडित पूरन भट्ट की हत्या पर अब्दुल्ला का यह बयान आया है। दोस्तों, फारूक अब्दुल्ला ने कहा है कि, कि भाजपा के अनुच्छेद 370 की वजह से जम्मू कश्मीर में टारगेट किलिंग हुई तो उसे समाप्त किए चार साल हो गए, लेकिन पिछले कुछ सालों से कश्मीरी पंडितों को लगातार निशाना बनाया जा रहा है। जी हाँ, अब भाजपा के पास क्या जवाब है? जैसे भारत लद्दाख क्षेत्र में सीमा विवाद को सुलझाने के लिए बीजिंग के साथ बात कर रहा है, उसे pakistan से भी बात करने की पहल करनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम ने कहा है कि टारगेट किलिंग तब तक नहीं रुकेगी जब तक भारत और pakistan बातचीत नहीं करते। भाजपा पहले अनुच्छेद 370 को हत्या और अन्य चीजों के लिए जिम्मेदार ठहराया था, लेकिन अब इसे खत्म हुए चार साल हो गए हैं और फिर भी लोग मर रहे हैं। यानी कि दोस्तों आप आप फारूक अब्दुल्ला की इन बातों से दोस्तों एक चीज तो बिल्कुल कंफर्म समझ सकते हैं, वो ये है दोस्तों कि जिस प्रकार से pakistan की ओर से जम्मू कश्मीर में हमले किए जा रहे हैं दोस्तों, आतंकवादियों को जबरदस्ती किसी भी तरीके से घुसपैठ कराया जा रहा है भारत में, ऐसे में दोस्तों अब्दुल्ला को pakistan पर पलटवार होना चाहिए था दोस्तों, ना कि भारत की केंद्र सरकार पर और भाजपा पर, जैसा कि फारूक अब्दुल्ला ने कहा है दोस्तों, और कहा है कि pakistan के साथ बातचीत करनी चाहिए ताकि तभी ये टारगेट किलिंग रुक सकेगा। लेकिन दोस्तों सबसे बेहतर यही होता कि फारूक अब्दुल्ला pakistan को लताड़ लगाते, उनको खड़ी खोटी सुनाते दोस्तों, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। इससे ये साफ तय होता है। आपको क्या लगता है दोस्तों, अपनी राय अवश्य दीजिएगा फारूक अब्दुल्ला पर, और साथ ही साथ इस वीडियो को जितनी ज्यादा हो सके शेयर कर दीजिएगा दोस्तों व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो इस चैनल को ग्रो करने में काफी ज्यादा मदद कर रहे हैं दोस्तों और हमारा सपोर्ट कर रहे हैं। एक और खबर की ओर चलें जहां पर putin के ड्रोन हमले पर जेलेंस्की का जवाब, कहा रशिया बिल्डिंग तोड़ सकता है, यूक्रेन के लोगों का मनोबल नहीं। जी हां दोस्तों, यूक्रेन पर रूस ने एक बार फिर हमला शुरू कर दिया है। रशिया ने पिछले सप्ताह यूक्रेन की राजधानी कीव पर मिसाइल दागे थे। सोमवार की सुबह फिर से एक बार रशिया ने हमला शुरू कर दिया है। कीव के मेयर विटाली क्लिट्स्को का कहना है कि रशिया ने राजधानी पर ईरान के बने कामिकाजे ड्रोन के जरिए हमला किया है। इसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई है दोस्तों। शहर में भारी तबाही देखने को मिली है। यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की ने हमले पर भी प्रतिक्रिया दी है। आपको बता दें कि यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की ने सोमवार को कहा कि रशिया ने उनके देश में ड्रोन और मिसाइल हमले की आंधी चलाई थी, लेकिन ये हमला यूक्रेनियों का मनोबल नहीं तोड़ सकता। जी हां, पूरी रात और पूरी सुबह दुश्मन नागरिक आबादी पर हमला करते रहे हैं। कामिकेज ड्रोन और मिसाइल से यूक्रेन पर हमला किया गया है दोस्तों। दुश्मन हमारे शहरों पर हमला कर सकता है, लेकिन हमें तोड़ने में सक्षम नहीं होगा। उन्होंने पुष्टि की है कि कीव में एक आवासीय इमारत को नुकसान पहुंचा है, दो लोग मलबे में दबे हैं। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ दोस्तों एक और बड़ी खबर बता दें, जहां दुनिया के विरोध के बावजूद भारत ने आखिर रूस से क्यों नहीं तोड़ी दोस्ती, उसका एक सबसे बड़ा पहलू ये भी है। बता दें, रशिया आठ महीने से अधिक समय से यूक्रेन के साथ भीषण युद्ध लड़ रहा है दोस्तों। यूक्रेन पर आक्रमण और उसके कुछ हिस्सों पर कब्जा करने को लेकर रशिया अपने खिलाफ कई प्रतिबंध और संयुक्त राष्ट्र के प्रस्ताव झेल रहा है। भारत ने कभी रशिया के कदम की निंदा नहीं की, ना ही संयुक्त राष्ट्र में उसके खिलाफ मतदान किया, जिससे पश्चिमी देश निराश हैं। दोस्तों भारत क्यों रशिया का साथ नहीं छोड़ सकता, इसका एक सबसे बड़ा कारण विशाखापट्टनम बंदरगाह है दोस्तों। यहाँ पर 6000 टन से अधिक श्रेणी वाली चार परमाणु संचालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बियां या एस एस बी एन है दोस्तों। इनमें से तीन इस्तेमाल में आ चुकी हैं और एक का डॉक पर अंतिम चरण में असेंबली जारी है। जी हां, सभी चार इकाइयों को रूसी डिजाइन की सहायता से तैयार किया गया है दोस्तों। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2018 में कहा था कि अपने नाम के अनुरूप I N S A Arihant 130 crore भारतीयों को बाहरी खतरों से बचाएगा और क्षेत्र में शांति के माहौल में योगदान देगा। यानी कि दोस्तों कहीं ना कहीं भारत के हर तरक्की में दोस्तों रशिया का हाथ छुपा हुआ है दोस्तों। और ऐसे में रशिया ने हर बुरे समय में, हर अच्छे समय में भारत की मदद की है दोस्तों। और आखिर इस भरोसेमंद दोस्ती का हाथ कैसे भारत छोड़ सकता है? आपका कहते हैं दोस्तों, आपकी जो भी राय हो बताइएगा जरूर। और अमेरिका और रशिया के बीच दोस्तों भारत के साथ आप गहरा नाता किसका अच्छे से देखते हैं बताइएगा जरूर। और साथ ही साथ दोस्तों एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां सऊदी अरब प्रिंस ने अमेरिका को धमकाया, कहा हम जिहाद के लिए पैदा हुए, शहीद होने से नहीं डरते। जी हां दोस्तों, तेल उत्पादक देशों के संगठन ओपेक प्लस के 20 लाख बैरल प्रतिदिन तेल कटौती की घोषणा से ऐसा माना जा रहा है कि अमेरिका और सऊदी के संबंध आने वाले वक्त में और कड़वे होने जा रहे हैं। अमेरिका का कहना है कि सऊदी अरब ने यह काम रशिया को फायदा पहुंचाने के लिए किया है। इस बीच Saudi crown prince Mohammed bin Salman के चचेरे भाई ने अमेरिका के खिलाफ तीखा बयान दे दिया है। जी हां दोस्तों, सऊदी क्राउन प्रिंस के चचेरे भाई प्रिंस सऊद अल शालान ने अमेरिका का बिना नाम लिए पश्चिमी देशों को धमकी दी है। शालान का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। इस वीडियो में शालान पश्चिमी देशों को धमकी देते हुए नजर आ रहे हैं। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां यूनाइटेड नेशन के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस का भारत दौरा 26/11 के पीड़ितों को देंगे श्रद्धांजलि। जी हां दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस मंगलवार को अपनी तीन दिवसीय यात्रा पर भारत आएंगे। दोस्तों, विदेश मंत्रालय के मुताबिक जनवरी 2022 में अपना दूसरा कार्यकाल संभालने के बाद यूएन चीफ का ये पहला भारत दौरा होगा। एंटोनियो गुटेरेस अपने भारत दौरे की शुरुआत मुंबई के ताज महल होटल पर हुए 26/11 आतंकी हमले में मारे गए लोगों को श्रद्धांजलि देकर करेंगे। इसके बाद एंटोनियो गुटेरेस आईआईटी मुंबई में भारत इंडिया एट 75 यानी UN India partnership strengthening south south cooperation विषय पर व्याख्यान देंगे। ऐसे में दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, इनको वेलकम टू इंडिया कहना मत भूलेगा महासचिव एंटोनियो गुटेरेस को। साथ ही साथ बड़ी खबर एक और बता दें, जहां भारत के खिलाफ अब नेपाल को मोहरा बना रहा है चीन। मीडिया, सामाजिक सेक्टर व पर्यटन में दखल बढ़ाया। जी हां दोस्तों, दूसरे देशों पर कब्जे की फिराक में रहने वाला China अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। चीन का अगला मोहरा है नेपाल, जिसे वो भारत के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। जी हां, नेपाल के सहारे चीन की भारत से जुड़े इलाकों में गतिविधियां बढ़ती जा रही हैं। दोस्तों, चीन अब भारत से सीधे टक्कर ना लेकर नेपाल में भारत विरोधी एजेंडा चलाने में जुट गया है। जी हां दोस्तों, खुफिया एजेंसी सूत्रों के मुताबिक नेपाल में अपनी पैठ बनाने के लिए चीन बौद्ध धर्म के प्रचार, रेडियो के जरिए एजेंडा सेट करने व चीनी भाषा के प्रसार में जुटा हुआ है। एजेंसियों के सूत्रों का कहना है कि नेपाल के सात जिलों में भारत विरोधी गतिविधियों को लेकर माहौल तैयार किया जा रहा है। चीन अब नेपाल के शैक्षणिक संस्थानों, मीडिया, सामाजिक सेक्टर व पर्यटन के क्षेत्र में अपनी दखल बढ़ा रहा है। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां भाजपा अपने कारोबारी मित्रों का लाभ पहुंचाने के लिए नुकसानदेह कदम उठा रही है। जी हां दोस्तों, फारूक अब्दुल्ला के बाद अब महबूबा मुफ्ती का ये नया बयान आया है। दोस्तों, और हर बार की तरह केंद्र को घेरने की कोशिश की जा रही है इनके द्वारा। आपको बता दें, पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने सोमवार को भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाया है कि वो जम्मू कश्मीर में स्थानीय अर्थव्यवस्था और व्यापारियों को नजरअंदाज करके अपने कारोबारी मित्रों को लाभ पहुंचाने के लिए नुकसानदेह कदम उठा रही है। जी हां दोस्तों, महबूबा ने ट्वीट किया है कि जम्मू विरोधी नीतियां जो ज्यादा रवार स्थानांतरण को समाप्त करने के साथ शुरू हुई, जम्मू में व्यापारिक समुदाय को एक और झटका दिया गया है। स्थानीय अर्थव्यवस्था और व्यापारियों को नजरअंदाज करके भाजपा के कारोबारी मित्रों को लाभ पहुंचाने के लिए नुकसानदेह कदम उठाए जा रहे हैं। पीडीपी प्रमुख जम्मू में व्यापारियों की उस टिप्पणी पर प्रतिक्रिया दे रही थी जिसमें व्यापारियों का आरोप है कि रिलायंस स्टोर खोलना स्थानीय व्यवसायों के लिए घातक साबित होगा। जी हां दोस्तों, ऐसे में दोस्तों हर बार की तरह केंद्र सरकार को घेरने की कोशिश की जा रही है महबूबा मुफ्ती के द्वारा। इस पर आपकी जो भी निजी राय हो दोस्तों comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। साथ ही दोस्तों जिस प्रकार से Modi सरकार से दोस्तों महबूबा मुफ्ती को नफरत है, उस प्रकार से दोस्तों आखिर महबूबा मुफ्ती के लिए सबसे अच्छा और सही उपाय क्या होने वाला है दोस्तों, क्या हो सकता है, आप लोग comment में लिखकर अवश्य बताइएगा दोस्तों। और Modi है तो मुमकिन कहना मत भूलिएगा। एक और खबर की बात करें जहां पर उपचुनाव में imran khan की पार्टी की सबसे बड़ी जीत, पूर्व पीएम ने छह सीटों पर की जीत हासिल। बता दें pakistan में हो रहे उपचुनाव पूर्व प्रधानमंत्री imran khan के लिए खुशखबरी लेकर आए हैं। इमरान नेतृत्व वाली पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ ने उपचुनाव में छह नेशनल असेंबली और दो पंजाब विधानसभा सीटें जीती हैं। दोस्तों माना यह जा रहा है कि इन उपचुनावों से आगे होने वाले आम चुनावों का रास्ता साफ होगा। असल मायनों में ये प्रमुख राजनीतिक दलों की परीक्षा थी। देश में पहली बार इमरान सात सीटों से खुद लड़ रहे थे। पीटीआई ने आठ में से छह नेशनल असेंबली सीटों पर जीत हासिल की। पीटीआई प्रमुख ने सत्तारूढ़ गठबंधन के उम्मीदवारों को हराकर पेशावर, मर्दन, चारसद्दा, फैसलाबाद और ननकाना साहिब में सीटें जीती। जी हां दोस्तों, एक और खबर की बात करें जहां मिस्र और भारत मिलकर चीन से करेंगे हिंद प्रशांत क्षेत्र की सुरक्षा। विदेश मंत्री एस जयशंकर जी का बड़ा ऐलान। जी हां, विदेश मंत्री जयशंकर जी ने शनिवार को यहां मिस्र के अपने समकक्ष समेह शौकरी से मुलाकात की और इस दौरान दोनों नेताओं ने क्षेत्रीय घटनाक्रम पर चर्चा की तथा यूक्रेन संघर्ष तथा हिंद प्रशांत क्षेत्र पर विचारों का आदान प्रदान किया। जयशंकर जी ने मिस्र के अपने समकक्ष शौकरी के आमंत्रण पर दो दिवसीय यात्रा पर मिस्र में है। दोस्तों जयशंकर जी ने एक ट्वीट में कहा है कि मिस्र के विदेश मंत्री समेह शौकरी के साथ गर्मजोशी भरी और सार्थक बैठक हुई। इस साल राजनयिक संबंधों के पिछहत्तर साल पूरा होना हमारे गहरे संबंधों को दर्शाता है। जी हां दोस्तों, एक और खबर की बात करें, जहां विदेशी मदद से भी बाढ़ पीड़ितों को नहीं बचा रहा pakistan, बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार से दुनिया हुई चिंतित। जी हां दोस्तों, pakistan में इतना ज्यादा भ्रष्टाचार है कि अपने बाढ़ पीड़ितों की भी ढंग से मदद नहीं कर पा रहा। जी हां दोस्तों, विनाशकारी बाढ़ से पीड़ित लोगों की सहायता के लिए दुनिया भर से pakistan को मदद मिली है दोस्तों, लेकिन खबरें हैं कि उस राहत सहायता में भी भ्रष्टाचार व्याप्त है। राहत सहायता में अत्यधिक भ्रष्टाचार ने वैश्विक चिंताओं को जन्म दे दिया है दोस्तों। मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि बाढ़ पीड़ितों की मदद के लिए विदेशों से मिलने वाले पैसे का इस्तेमाल सरकारी अधिकारी अपने हित में कर रहे हैं। The European times ने बताया है कि संयुक्त राष्ट्र और अमेरिका दोनों ने ही बाढ़ राहत की सुविधा के लिए पैसे जारी कर दिए हैं, लेकिन दोनों ही अब भ्रष्टाचार के बारे में चिंतित है क्योंकि मानवीय सहायता प्रभावित प्रांतों में पीड़ितों तक पैसे नहीं पहुंच पा रहे हैं। जी हां दोस्तों, आप सभी के जानकारी के लिए आपको बता दें कि pakistan में आई विनाशकारी बाढ़ ने कई प्रांतों में तबाही मचाई है, हजारों लोग मारे गए हैं और लाखों लोग विस्थापित हो चुके हैं। इसके बावजूद भी दोस्तों pakistan के ही लोगों के लिए pakistan की सरकार को रहम नहीं आ रहा है। जी हां दोस्तों, विदेशी pakistan को फंडिंग करने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों, ताकि उन गरीब लाचार और पीड़ित परिवारों की सहायता मदद हो सके, लेकिन दोस्तों उन मदद के लिए दिए गए पैसे को भी pakistan सरकार खा गई। जी हां दोस्तों, ऐसे में अगर आप भी मानते हैं बहुत शर्मनाक और बहुत ही निंदनीय है, तो आप लोग pakistan की सरकार के लिए आप लोग क्या सोच रखते हैं दोस्तों, बताना मत भूलिएगा। साथ ही साथ एक और बड़ी खबर की बात करें, जहां फ्रांस में राष्ट्रपति मैक्रोन के खिलाफ भड़का आक्रोश, महंगाई को लेकर सड़कों पर उतरे लाखों लोग। जी हां दोस्तों, फ्रांस में बढ़ती महंगाई व जलवायु संकट को लेकर जनता में भारी गुस्सा है दोस्तों। तीन हफ्तों से जारी हड़ताल के चलते लोगों का ईंधन की दिक्कत हो रही है। राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों के खिलाफ लाखों लोग सड़कों पर उतरे हुए हैं दोस्तों। रविवार को प्रदर्शनों का नेतृत्व वामपंथी राजनीतिक पार्टी और फ्रांस अनबोर्ड पार्टी के प्रमुख जीन ल्यूक मेलेनकॉन ने किया है दोस्तों। लोगों ने बढ़ती महंगाई को लेकर अपना गुस्सा जाहिर किया और राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन की सरकार पर दबाव बनाने की कोशिश की है। इसके अलावा प्रदर्शनकारियों ने जलवायु परिवर्तन का भी मुद्दा उठाया है। जी हां दोस्तों, इन्होंने सरकार से मांग की है कि जलवायु संकट से बचाव के लिए भारी निवेश किया जाए। इन्होंने कहा कि सरकार को सामान के बढ़ते दाम से बचाव के लिए आपातकालीन उपाय अपनानी चाहिए। साथ ही साथ एक और खबर की बात करें दोस्तों, जहां पर आज से शुरू हो रही है एशिया की सबसे बड़ी रक्षा प्रदर्शनी, दिखेगी भारत की शक्ति। जी हां दोस्तों, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन बोले तो डीआरडीओ 18 से 22 अक्टूबर 2022 तक गुजरात के गांधीनगर में डिफेंस एक्सपो 2022 का आयोजन कर रही है। इसमें स्वदेशी हथियारों, रक्षा उपकरणों और तकनीकों का प्रदर्शन होगा। ये रक्षा मंत्रालय का एक प्रमुख द्विवार्षिक कार्यक्रम है दोस्तों। एशिया के इस सबसे बड़े रक्षा आयोजन के बारहवें संस्करण की थीम पाथ टू प्राइड है, जो इंडिया एट 75 और आत्मनिर्भर भारत के साथ संबद्ध है। जी हाँ दोस्तों, एक और खबर की ओर चले जहाँ स्वीडन के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं उल्फ क्रिस्टरसन। दक्षिणपंथी पार्टी का मिला समर्थन। जी हाँ दोस्तों, स्वीडन की संसद ने सोमवार को कंजर्वेटिव मॉडरेट पार्टी के उनसठ वर्षीय नेता उल्फ क्रिस्टरसन को नया प्रधानमंत्री चुना है। दोस्तों, क्रिस्टरसन ने और वे एक ऐसे प्रबंधन के प्रमुख होंगे जिसे दक्षिणपंथी पार्टी स्वीडन डेमोक्रेट्स का भी समर्थन हासिल है। उनके गठबंधन में तीन दल शामिल है। जी हाँ, साथ ही साथ एक और खबर बता दे जहां पर ऋषि सुनक का प्रधानमंत्री बनने का सपना होगा पूरा, लदने लगे क्या लिज ट्रस के दिन। आपको बता दे दोस्तों, ब्रिटेन में भारतीय मूल के ऋषि सुनक के लिए सियासी समीकरण एक बार फिर नई उम्मीद लेकर आया है। दोस्तों, हो सकता है कि वे जल्द ही ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बन जाएं। जी हां, विद्रोही समूह ब्रिटेन में लिज ट्रस के खिलाफ बड़े झटके की साजिश रचने में लगा हुआ है। दोस्तों, कहा जा रहा है कि यूनाइटेड किंगडम में एक और राजनीतिक संकट आने वाला है। नवनिर्वाचित यूके पीएम लिज ट्रस शीर्ष पद पर दो महीने का कार्यकाल बिताने में भी असमर्थ दिखाई दे रही हैं। जी हां दोस्तों, ब्रिटेन की प्रधानमंत्री लिज ट्रस के खिलाफ अटकलों के बीच ये संभावना है कि भारतीय मूल के ब्रिटिश राजनेता ऋषि सुनक यूके के प्रधानमंत्री बनने के अपने सपनों को साकार करने में सक्षम हो सकते हैं। मौजूदा हालात में ऋषि सुनक जी इस पद के सबसे बड़े लोकप्रिय दावेदारों में से एक है। जी हाँ दोस्तों, तो क्या दोस्तों आप लोग भी यही मानते हैं कि अगर ऐसा होता है तो पूरे ब्रिटेन का कायाकल्प बदल कर रख देंगे ऋषि सुनक जी? मानते कि नहीं आप लोग दोस्तों? क्योंकि इन्होंने जिस प्रकार से दोस्तों अपने आप को व्याख्यान्वित किया था उससे साफ झलकता था कि ऋषि सुनक जी ब्रिटेन के लिए कुछ अच्छा करके दिखाएंगे। अगर आपको भी भरोसा है तो all the best Rishi Sunak ji कहना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। साथ ही साथ एक और बड़ी खबर की बात करें जहां पार्टी के दिग्गज नेता ने राहुल गांधी के खिलाफ खोल दिया मोर्चा, कहा रोको भारत जोड़ो यात्रा। जी हां, कांग्रेस के अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए कल यानी सोमवार को ही वोटिंग शुरू हो चुकी है और इस बीच कांग्रेस पार्टी के बीच बड़ी फूट निकलकर सामने आई है। दोस्तों, कांग्रेसी नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को लेकर एक मत नहीं है। कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता और गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री फ्रांसिस्को सरदिन्हा ने राहुल गांधी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। दोस्तों, फ्रांसिस्को सरदिन्हा ने कहा कि राहुल गांधी को भारत जोड़ो यात्रा रोकनी चाहिए और गुजरात व हिमाचल प्रदेश जाकर पार्टी के लिए प्रचार करना चाहिए जहां चुनाव होने वाला है। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में कांग्रेस के सांसद फ्रांसिस्को सरदिन्हा ने कहा कि मैं चाहता हूं कि राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा रोक दे और हिमाचल प्रदेश व गुजरात में जाकर लोगों को जागरूक करे, जिससे वो उस इकलौती पार्टी को वोट दे जो बीजेपी को हरा सकती है। बीजेपी का विरोध करने वाली एकमात्र पार्टी वहां कांग्रेस है, ऐसा उनका कहना है। दोस्तों, ऐसे में सांसद फ्रांसिस्को सरदिन्हा को लेकर आपकी जो भी राय हो बताइएगा जरूर दोस्तों। लेकिन क्या भारत जोड़ो यात्रा अगर कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी दोस्तों छोड़ करके गुजरात व हिमाचल प्रदेश में जाकर रैलियां करते हैं तो क्या लगता है आपको, क्या बीजेपी को टक्कर दे पाएंगे दोस्तों? क्या अब की कांग्रेस में वो ताकत है? देखते हैं हमारी भारत की जनता की इस पर क्या राय है दोस्तों। साथ ही साथ आपके हिसाब से कौन जीतने वाला है दोस्तों हिमाचल प्रदेश का चुनाव और गुजरात का चुनाव, बताइएगा जरूर। साथ ही एक और खबर की बात करें जहां मैनपुरी में अब कमल खिलेगा, मुलायम की सीट पर केशव मौर्य का बड़ा दावा, कहा नेताजी के सम्मान में प्रचार करने नहीं जाते थे मोदी जी। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने सोमवार को कहा कि समाजवादी पार्टी संस्थापक मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद खाली हुई मैनपुरी loksabha सीट पर अब भारतीय जनता पार्टी यानी भाजपा का कमल खिलेगा। मौर्य ने कहा है कि नेताजी मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश के बड़े नेता थे, उनके निधन से खाली हुई मैनपुरी loksabha सीट पर अब भाजपा का कमल खिलेगा। जी हां, उप मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नेताजी का कितना सम्मान करते थे, इस बात का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि वो 2014 और 2019 के loksabha चुनाव में नेताजी के निर्वाचन क्षेत्र में प्रचार करने नहीं गए थे। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां खाते में नहीं आया बारहवीं किस्त का पैसा तो यहां करे शिकायत, तुरंत मिलेगा फायदा। सरकार ने खुद बताया है ये तरीका। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री किसान योजना के तहत बारहवीं किस्त जारी कर दी है। इसी के साथ किसानों के खाते में बारहवीं किस्त के दो हजार रूपए आने शुरू हो गए हैं। दोस्तों, केंद्र सरकार की सबसे महत्वाकांक्षी योजना प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत पैसा नहीं मिला है दोस्तों तो तुरंत केंद्रीय कृषि मंत्रालय से इसकी शिकायत कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आखिर क्या है पूरी प्रक्रिया, कहां और कैसे कर सकते हैं शिकायत, दोस्तों ये सारी जानकारी हमने स्क्रीन पर दिखा दी, आप देख ही पा रहे होंगे। कृषि मंत्रालय की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार अगर किसी लाभार्थी किसान के बैंक अकाउंट में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम का पैसा नहीं पहुंच रहा है तो इसका समाधान तुरंत किया जाएगा। किसान के खाते में पैसा पहुंचा नहीं है या फिर कोई टेक्निकल दिक्कत है तो उसे हर हाल में ठीक किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ खुशखबरी की खबर आपको बता दें, जहां घरेलू एलपीजी सिलेंडर का दाम घटाने मोदी सरकार ने लिया सबसे बड़ा फैसला। दिवाली से पहले इतने रुपए घट सकती है एलपीजी गैस की कीमत। बता दें, रोजाना दैनिक उपभोगी की वस्तुओं की कीमतों में बदलाव देखने को मिल रहा है दोस्तों, लेकिन इस बीच मोदी सरकार ने आम आदमी को बड़ी राहत देने का फैसला लिया है दोस्तों। मोदी सरकार के इस फैसले के बाद ये माना जा रहा है कि दिवाली से पहले घरेलू गैस सिलेंडर की कीमतों में कमी आ सकती है। जी हाँ दोस्तों, फिलहाल सरकार ने अभी इस ओर कोई आधिकारिक ऐलान नहीं किया है, लेकिन आपको बता दें कि बीते दिनों मोदी सरकार ने कैबिनेट बैठक में अहम फैसला लेते हुए सरकारी तेल कंपनियों को बाईस हजार करोड़ रुपए का टाइम ग्रांट देने का फैसला किया था। सरकार ने ऐसा फैसला इसलिए लिया था क्योंकि इससे पेट्रोलियम कंपनी के घाटे को कवर किया जा सके और जनता को महंगाई से राहत दिलाया जा सके। ऐसे में कयास यही लगाए जा रहे हैं दोस्तों कि दिवाली से पहले आप सभी को गैस सिलेंडरों में राहत मिल सके। ऐसे में दोस्तों आपके यहाँ पर अभी चौदह दशमलव दो के जी के गैस सिलेंडर का क्या भाव चल रहा है दोस्तों, comment में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही साथ ये थी अब तक की सारी बड़ी खबरें। दोस्तों आपको हमारी खबर कैसी लगी, आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी भी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को भी अपने भाई बंधुओं में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के जरिए पूरे भारत में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। तो मिलते हैं आपसे अगली बड़ी खबर में दोस्तों, तब तक अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद साथ देने के लिए, साथ बने रहने के लिए। और खबरों का सिलसिला लगातार हमारे चैनल पर जारी, तो अपडेट रहना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली बड़ी खबर में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत जय श्री राम, वंदे मातरम, हर हर महादेव।